नमस्कार दोस्तों, हम लोग mechanical engineering के एक important topic grinding and surface finishing process से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे हैं और आज हम लोग इसके पार्ट थर्ड की प्रैक्टिस करेंगे। पार्ट थर्ड में भी 25 क्वेश्चन ही लेकर आया हूं। इससे पहले पार्ट 1 और 2 में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में समझा चुका हूं, यदि आप वो भी देखना चाहते हैं तो YouTube पर grinding process के नाम से हमने प्लेलिस्ट बना दी है, उसमें वह वीडियो मिल जाएंगे। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन में लिखा हुआ है grain size range between 90 and 220 is considered. तो जो हमारे ग्रेन रहते हैं उनके नंबर्स रहते हैं, और जैसा मैंने पहले बताया था ये जो भी नंबर्स हैं, जितने भी क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं उनकी थ्योरी पर मैं वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि यहाँ पर इस तरह बार बार समझाना मतलब एक बहुत बड़ा वीडियो बन जाता है। और जब आप उस वीडियो को देख लेंगे तो इस तरह के सारे क्वेश्चन बनने लगेंगे जब भी आप प्रैक्टिस करेंगे। तो यहाँ पर जो 90 220 है यह दर्शाता है फाइन ग्रेन को, किसको? फाइन ग्रेन। तो हमारा ये वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा surface finish produce by electrochemical grinding on tungsten carbide. Tungsten carbide पर इलेक्ट्रोकेमिकल ग्राइंडिंग द्वारा जो सरफेस फिनिशिंग प्रोड्यूस की जा रही है उसमें पूछ रहा है can be expected to be the order of micron. Micron में क्या ऑर्डर होगा? जब भी आपको क्वेश्चन जो मैं बोलता हूं सुनाई ना दे या समझ में ना आए तो आप दो बार रिपीट करके याद रखें, कितने, दो बार रिपीट करके ये जो हिंदी में क्वेश्चन लिखा हुआ है इसको आप पढ़ लेंगे तो आपको क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। समझ में आया? क्वेश्चन समझ में कैसे आएगा? ये जो हिंदी में क्वेश्चन लिखा हुआ है यदि आप हिंदी मीडियम के हैं तो इसको दो बार रिपीट करके पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। इसका जो है 0.2 to 0.4 जो रहता है माइक्रोन में रहता है। ये जो हमारा जो सरफेस प्रोड्यूस की जाती है इसको हम लोग हाईलाइट करेंगे बी वाले ऑप्शन को। तो जो भी येलो कलर में मैं हाईलाइट कर रहा हूँ वह सभी क्वेश्चन का आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है in grinding wheel mark with, grinding wheel में ये नंबर मार्क है और पूछ रहा है एल क्या शो कराता है। जैसा मैं बता चुका हूँ इस तरह के जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं उन पर मैं वीडियो बना दूंगा। तो जो यहाँ पर एल शो कराता हुआ है व्हील की हार्डनेस को शो कराता है, इसको व्हील की हार्डनेस को शो कराता है, तो सी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट में लिखा if the hardness of grinding wheel, if the hardness of grinding wheel is very hard then the designation of letter will be. तो यदि ग्राइंडिंग व्हील की जो हार्डनेस है वो वेरी हार्ड है। कैसी है? बहुत ज्यादा हार्ड है। तो उसमें हम कौन सा लेटर शो कराएंगे? इसमें कराते T to Z। क्या कराते? T to Z, मतलब सी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है hardness of grinding wheel can be denoted as letter A to G। जो अभी हमने इससे पहले क्वेश्चन पढ़ा था उसी टाइप का क्वेश्चन है कि जो नंबरिंग है A to G वह क्या शो कराती है? ए कराती है सॉफ्ट को। क्या? सॉफ्ट हार्डनेस को शो कराती है। हमारा कौन सा डी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। इस तरह नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है which unit is used for surface speed is grinding machine. जो सरफेस की स्पीड है ग्राइंडिंग मशीन में वह किस यूनिट में रिप्रेजेंट की जाती है? जो है की जाती है मीटर पर सेकंड में। किसमें? मीटर पर सेकंड में। सी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है structure of grinding wheel is denoted by. Question पूछ रहा है कि जो व्हील का स्ट्रक्चर है वह कैसे दर्शाया जाता है, लेटर्स में, नंबर्स में, स्लैश में या वर्ड्स में। ये नंबर्स में दर्शाया जाता है। किसमें? नंबर्स में, मतलब बी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है type of grinding wheel is used for higher rate of material removal. Question पूछ रहा है किस टाइप की व्हील का उपयोग किया जाता है जब हमें तेजी से मटेरियल को रिमूव करना हो। किसे? तेजी से, हायर रेट से मटेरियल को रिमूव करना हो, तो यहाँ पर विट्रीफाइड बॉन्ड का यूज किया जाता है। किसका? विट्रीफाइड का बॉन्ड यूज होता है जिस व्हील में, उसका उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर हम क्या कर देंगे, बी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है which bond is commonly used in grinding wheel. Grinding wheel में कौन सा कॉमन बॉन्ड यूज किया जाता है जो नॉर्मली यूज कर लिया जाता है? तो ये होता है विट्रीफाइड बॉन्ड। कौन सा होता है? विट्रीफाइड बॉन्ड कॉमन बॉन्ड में आता है, तो हमारा ए वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है in standard marking system of grinding wheel. Grinding wheel का जो मार्किंग सिस्टम है स्टैंडर्ड वाला, उसमें जो ग्रेन साइज 20 है वह क्या शो कराता है? तो यह शो कराता है कोर्स को। क्या? कोर्स ग्रेन साइज को। तो हमारा कौन सा हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है in the grinding wheel of A60 G7 B23 B stand for. मतलब बी का ये जो नंबर लिखा है यहां से यहां तक, इसमें बी का क्या मतलब होता है? जो बी का मतलब है रेजिनाइड बॉन्ड। क्या होता है? रेजिनाइड बॉन्ड बी का मतलब होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा which one of the following material is used as the bonding material for grinding wheel. Grinding wheel में बॉन्डिंग मटेरियल के आधार पर किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है या बॉन्डिंग के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है? इसमें किया जाता है हमारा सोडियम सिलिकेट का। किसका? सोडियम सिलिकेट का। बी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है which one of the following is not used as abrasive material in grinding wheel. इनमें से हमें बताना है कि कौन सा यहाँ पर जो मटेरियल है वह एब्रेसिव मटेरियल के रूप में ग्राइंडिंग व्हील में काम नहीं करता है। यहाँ पर जो मैंगनीज ऑक्साइड है यह ग्राइंडिंग व्हील में बॉन्डिंग मटेरियल के रूप में काम नहीं करता है, सॉरी एब्रेसिव मटेरियल के रूप में काम नहीं करता। तो डी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा the hardness of grinding wheel is determined by. जो ग्राइंडिंग व्हील है उसमें हार्डनेस कैसे डिटरमाइन की जाती है या किसके द्वारा डिटरमाइन की जाती है? ये होती है हमारी जो एब्रेसिव है उसको बनाए रखने के लिए जो उसकी बॉन्ड की क्षमता है उसके आधार पर। तो हमारा कौन सा बी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है abrasives are not used in. जो एब्रेसिव है इनमें से एब्रेसिव के रूप में किसका उपयोग नहीं किया जाता है? तो ये जो हमारी वर्निशिंग प्रोसेस है, कौन सी है? वर्निशिंग प्रोसेस है, यह एब्रेसिव के रूप में काम नहीं करती है। तो हमारा बी वाला ऑप्शन एकदम राइट हो जाएगा, क्योंकि ये फिनिशिंग प्रोसेस है या सुपर फिनिशिंग प्रोसेस है, ऐसा बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा which of the following is the natural abrasive. Natural abrasive के रूप में इनमें से कौन काम करता है? तो कोरंडम इसमें काम करता है, हमारा डी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है a grinding wheel gets glazed due to, मतलब जो ग्राइंडिंग व्हील में चमक आती है वो किसके कारण आती है? तो यह जब क्या होता है, जो हमारे एब्रेसिव ग्रेन है वह जब घिसते हैं चलते चलते तब उसमें चमक आती है। तो ऐसा ही लिखा है बियर ऑफ एब्रेसिव ग्रेन्स, उसके घिसने के कारण, मतलब ए वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा which of the following is the not a natural abrasive. इनमें से कौन सा नेचुरल एब्रेसिव नहीं है? तो जो बोरोन कार्बाइड है यह नेचुरल एब्रेसिव नहीं है, सी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है a grinding wheel is specified by C70G7R23। Here पूछ रहा है जो सी है यह क्या रिप्रेजेंट करती है। सी का मतलब क्या होता है? सी का मतलब होता है सिलिकॉन कार्बाइड। क्या होता है? सिलिकॉन कार्बाइड, मतलब हमारा बी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है सी क्या है? सिलिकॉन कार्बाइड, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है which letters are used to denote soft grade of grinding wheel. Soft grade को कौन सा शो कराता है? तो A to H है वह सॉफ्ट ग्रेड को शो कराती है। मैं कई बार समझा चुका हूं, इसको जल्दी से टिक करके आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा which of the following operations can not be perform in grinding machine. Grinding machine इनमें से कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म नहीं करती है या इसके द्वारा नहीं किया जाता है? तो सरफेस ग्राइंडिंग की जाती है, सिलिंड्रिकल ग्राइंडिंग की जाती है, इंटरनल ग्राइंडिंग भी की जाती है। तो यहाँ पर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया, तो नन ऑफ these लिखेंगे हम, इनमें से कोई नहीं। डी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है इन मशीन लेपिंग, जो लेपिंग मशीन है उसकी बात कर रहा है, for hard material, hard material के लिए आप प्रेशर अप टू कितना प्रेशर अप्लाई किया जाता है या कितने तक प्रेशर अप्लाई किया जाता है। तो इसमें जो प्रेशर अप्लाई किया जाता है वह लगभग 0.05 न्यूटन पर mm स्क्वायर तक प्रेशर अप्लाई किया जाता है। तो सी वाला ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है generally the material of the lap should be material. जो लैप के मटेरियल के लिए हम कौन सा मटेरियल यूज करते हैं, किस टाइप से मटेरियल यूज करना चाहिए, किस टाइप से मटेरियल यूज करना चाहिए। तो इसमें जो हमारा बी ऑप्शन देखा softer than the work piece, work piece से कैसा होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए, इस तरह का मटेरियल उपयोग करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा फॉर लैपिंग, क्या लिखा, for lapping soft metals abrasive are used. Lapping के लिए क्या लिखा ना, लैपिंग के लिए जो हमारा एब्रेसिव यूज करते हैं उसमें कौन सा यूज करते हैं, है ना, या फिर कह सकते हैं यहां से कि जो हमारी सॉफ्ट मेटल है, सॉफ्ट मेटल की लैपिंग के लिए, याद रखें सॉफ्ट मेटल की लैपिंग के लिए जो हम लोग एब्रेसिव का उपयोग करते हैं तो इनमें से किसका उपयोग करते हैं, तो इमरी लिखा हुआ है, इमरी, इसका उपयोग करते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा tool used in honing process is called. Honing process में कौन सा टूल यूज करते हैं, तो इसमें जो टूल्स यूज करते हैं उसको बोलते हैं हम हॉर्न। क्या बोलते हैं, हॉर्न बोलते हैं, मतलब सी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। तो आज के 25 क्वेश्चन थे, नेक्स्ट पार्ट फिर से लेकर आऊंगा तो उसमें नेक्स्ट 25 क्वेश्चन हम लोग समझेंगे। और इस टॉपिक से रिलेटेड लगभग मैं 150 क्वेश्चन लेकर आया हूं, तो सभी कंप्लीट करेंगे। Thank you friends.